भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा को काफी महंगा पड़ा सरफराज खान की बात को नजरअंदाज करना। जी हां, आपको बता दें कि सरफराज खान ने बार-बार अपील की रोहित शर्मा से, लेकिन उन्होंने उनकी बात नहीं मानी, जो कि भारतीय टीम को बहुत महंगा पड़ चुका है।
बिल्कुल, आपको बता दें कि इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का मुकाबला चल रहा है, पांचवा मुकाबला, पहला दिन ही आज है और पहले दिन में हमें बहुत सारी चीजें देखने को मिली। रोहित शर्मा से, कप्तान रोहित शर्मा से बहुत बड़ी गलती होती हुई दिखाई दी, क्योंकि जहां डीआरएस लेना चाहिए था वहां डीआरएस नहीं लिया और जहां नहीं लेना चाहिए था वहां पे डीआरएस ले लिए। एक डीआरएस अभी तक टीम इंडिया वेस्ट कर चुकी है अपना। आपको बता दें कि जब मतलब छब्बीसवां ओवर चल रहा था, पच्चीसवां छब्बीसवां ओवर चल रहा था, Kuldeep yadav गेंदबाजी कर रहे थे, zak Crawley स्ट्राइक पे थे। zak Crawley ने एक शॉट मारा, कैच पकड़ा था सरफराज खान ने। सरफराज खान बहुत कॉन्फिडेंट थे, हंड्रेड परसेंट श्योर थे कि भाई रोहित शर्मा से बार बार जाके बोल रहे थे कि जो बॉल है वो बैट पे लगी है, प्लीज डीआरएस ले लीजिए, मैंने कैच किया है, आउट है, आउट है। शुभमन गिल भी बोल रहे थे रोहित शर्मा से, लेकिन रोहित शर्मा ने नजरअंदाज कर दिया, क्योंकि इसके पीछे का रीजन ये भी हो सकता है क्योंकि उसके पहले ही एक डीआरएस रोहित शर्मा ने वेस्ट कर दिया था अपना, तो वो थोड़ा सा डर रहे थे कि डीआरएस ले कि ना ले, इस चक्कर में नहीं लिया।
बिल्कुल
वो ध्रुव जुरेल के पास गया, जुरेल ने बोला कि मुझे लगता है कि शायद नहीं लगी। ध्रुव जुरेल का उन्होंने कहना मांगा, लेकिन उसके बाद अगले ओवर में जब दिखाया गया उसमें अल्ट्राइज में पता चला कि बॉल जो थी वो बैट पे लगी थी। अगर वहां पे रोहित शर्मा डीआरएस लेते तो शायद zak Crawley की पारी वहीं पर खत्म हो सकती थी।
बिल्कुल बिल्कुल सही था। और जिस तरीके से सरफराज खान बार-बार बोल रहे थे, कॉन्फिडेंस झलक रहा था कि उनको पक्का पता था कि आउट है, क्योंकि सब अपील करता है कि आउट है आउट है, लेकिन जिस तरीके से वो बार-बार बोले, मतलब बहुत बार बोला कि ले लीजिए ले लीजिए, पक्की बात है आउट है, लेकिन कहीं ना कहीं उनको नज़रअंदाज करना भारतीय टीम को अब महंगा पड़ गया है, क्योंकि जिस तरीके से वो इकलौते खिलाड़ी हैं जो कंसिस्टेंटली इंग्लैंड के लिए हर एक इनिंग में, हर एक इस सीरीज के हर एक मुकाबले में हमने देखा है अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, रन बना रहे हैं, लेकिन फिर उन पर आप अपील नहीं दे रहे तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रिस्क आपने ले लिया और वो गलत साबित हुआ कि आपने डीआरएस नहीं लिया।
रन्स बना रहे। हम्म।
लेकिन अंत में वो भी ओवर Kuldeep yadav का था। Kuldeep yadav को भी दुख हुआ होगा कि मेरा एक विकेट मिस हो गया है, इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, डीआरएस नहीं लेने के वजह से कहीं ना कहीं एक विकेट लॉस हो गया zak Crawley का अगर हम बात करें, और लेकिन फिर उन्होंने हार नहीं माना और क्रॉली का विकेट लेके ही गया वो।
बिल्कुल, एक बार नजर डालते हैं कि zak Crawley ने कितने रन्स बनाए, क्योंकि बहुत शानदार बल्लेबाजी करी, अच्छी बल्लेबाजी करी है, एक सौ आठ गेंदें खेली हैं, उन्यासी रन बनाए हैं, ग्यारह चौके, एक छक्का, तिहत्तर पॉइंट एक पाँच की स्ट्राइक रेट के साथ कमाल की बल्लेबाजी करी है।
बिल्कुल
हालांकि इकसठ रन पे खेल रहे थे जब अपील हुई थी इन्हें, मतलब लेकिन वहां पे डीआरएस नहीं ले गया, वरना इकसठ रनों पे ही इनकी पारी जो थी वो समाप्त हो जाती।
बिल्कुल
लेकिन फिलहाल उन्यासी रन बन चुके हैं और अब ये उन्यासी रन टीम इंडिया को कितने ज़्यादा खलने वाले हैं, कितने ज़्यादा परेशान करने वाले हैं, ये चीज़ देखने वाली होगी। लेकिन zak Crawley की तारीफ करनी होगी, जिस तरीके से ओपनिंग करने आए थे बेन डकेट के साथ, अच्छी साझेदारी निभाई, अच्छी बल्लेबाजी करी, फिर ओली पॉप आए, वो जल्दी आउट हो गए। उसके बाद से फिर वहां पे हमने देखा कि अभी फिलहाल तो देखा जाए तो जो रूट आए हैं उनके साथ भी एक अच्छी पार्टनरशिप क्रिएट होते हुए नजर आए थे, लेकिन Kuldeep yadav ने फाइनली इनकी पारी का अंत कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल। और जिस तरीके से लगातार परफॉर्मेंस किया, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इंग्लैंड की ओर से सर्वाधिक स्कोर इन्होंने बनाया है, इनसे ज़्यादा रन किसी ने भी नहीं बन-, बनाया और हर, हर इनिंग में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं अभी तक हमने देखा है।
हाँ, फिलहाल तो
लेकिन बस एक कमी नज़र आती है इनके बल्लेबाजी में कि बड़े स्कोर को, बड़े अपने रन को बड़े स्कोर में तब्दील नहीं कर पाते हैं, बिल्कुल कन्वर्ट नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं वो एक ड्रॉबैक रहा है, लेकिन क्या ही श्वेता से ड्रॉबैक कहा जाए, क्योंकि इनका ही जो रन रहता है वही सर्वाधिक रहता है, यही बेस्ट है इंग्लैंड की टीम के लिए इस पूरी सीरीज में, तो क्या ही कह सकते हैं।
कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। बिल्कुल सत्तर पचहत्तर रनों की पारी थी और खेल कर ही जाते हैं zak crawley, इनकी बहुत तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि अभी तक अगर इस सीरीज की बात की जाए तो हाईएस्ट रन स्कोरर के रूप में पहले नंबर पर यशस्वी जायसवाल है 655 रनों के साथ, दूसरे नंबर पर शुभमन गिल हैं और तीसरे नंबर पर अगर कोई है तो वो zak crawley ही हैं।
बिल्कुल।
तो अगर सीरीज का हाईएस्ट स्कोर देखा जाए तो तीसरे नंबर पर zak crawley अच्छी तरीके से बल्लेबाजी करें, क्योंकि जहां इंग्लैंड की बैटिंग कोलैप्स नजर आ रही है वहां पर अगर कोई ओपनर आता है सत्तर पचहत्तर रन मार के, क्योंकि zak crawley भले ही उनके बल्ले से शतक नहीं आ रहा लेकिन ये सत्तर पचहत्तर रन जो ये बनाते हैं ये मुझे लगता है शतक से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, काफी ज्यादा अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि kuldeep yadav बहुत अच्छी गेंदबाजी करते नजर आ रहे हैं, उन्होंने zak crawley का Wicket लिया।
बिल्कुल।
zak crawley की पारी यहाँ पे समाप्त हो चुकी है, लेकिन आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं कि zak crawley की पारी आपको कैसे लगी। कमेंट सेक्शन कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ साथ toofan sports को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।